अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत होंगे। दोस्तों Usman Creatives में खुश आमदीद। दोस्तों कल मैंने एक Foreign Remittance और Foreign Income के हवाले से मैंने एक वीडियो बनाई थी। उसके अंदर कुछ लोगों को कन्फ्यूजन थी Foreign Income के हवाले से और PRC के हवाले से कुछ उन्होंने क्वेश्चंस पूछे थे। आज की वीडियो के अंदर मैं उन क्वेश्चंस का आंसर देने जा रहा हूँ। एक तो PRC के हवाले से उन्होंने ये क्वेश्चंस पूछे थे कि PRC ये जो Proceed of Realization Certificate, कल बल्कि बाबर भाई ने वो थोड़ा सा मुझे करेक्ट भी किया, मैंने कल बताया था, इसका मुखफ़्फ़ बताया था Proceed of Remittance Certificate. Actually ये है Proceed of Realization Certificate. तो PRC सर्टिफिकेट जो आपने बैंक से लेने हैं, ये हर किसी Remittance के लिए अलहदा अलहदा आपने लेने हैं। ये नहीं है कि आपको एक ही सर्टिफिकेट बना के दिया जाएगा। ये जिस भी बैंक के थ्रू रूट होके आपके पास ये Remittance आती है, बेशक आपने यूपीएल से लिया है, लेकिन अगर वो स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक से रूट होके आई है तो आपको वो स्टैंडर्ड चार्टर्ड उसका सर्टिफिकेट बना के देगा और आपने Apply अपने बैंक में ही करना है जिधर से आपने वो ली है या जिस बैंक में आपका अकाउंट है। अच्छा अच्छा इसका फिर वो कुछ लोग पूछ रहे थे कि इसके Charges क्या होंगे। आपने करना क्या है, हर बैंक के शेड्यूल ऑफ Charges के हिसाब से इसके Charges कुछ होते हैं, लेकिन अगर आप एक साल से पहले अगर आप ये Remittance ले लेते हैं, जब आपकी Remittance आपके अकाउंट के अंदर आई है, तो इसके कोई भी बैंक Charges चार्ज नहीं कर रहा। ये फ्री ऑफ कॉस्ट जो है आपको ये PRC मिलेगा। हाँ, अगर आप एक साल के बाद अगर आप उस बैंक में जाके रिक्वेस्ट देते हैं कि मेरी एक साल से पहले Remittance आई है, उसका जो है मुझे PRC चाहिए, तो फिर वो बैंक आपसे चार्ज कर सकता है। हर बैंक का शेड्यूल ऑफ Charges के हिसाब से Charges अलग होंगे। अच्छा, इसलिए जो है इसका तरीकाकार ये है कि जैसे ही आपकी Remittance आती है बैंक में आप फौरी Apply कर दें, मुझे PRC सर्टिफिकेट इसका चाहिए, दो से तीन दिन के अंदर आपका वो PRC सर्टिफिकेट आ जाएगा और किसी किस्म के Charges भी नहीं होंगे। बल्कि अगर आपकी ज़्यादा रेमिटेंसेज आती हैं और आप डेली बेसिस के ऊपर आप इस तरह कहते हैं कि मेरे लिए मुश्किल होगा, आप महीने का, दो महीने का, तीन महीने का इकट्ठा जो है वो ये सारी रेमिटेंसेस का एक ही मरतबा Apply कर दें। आपकी Remittance के सारे सर्टिफिकेट जो हैं वो पिछले तीन महीनों के या क्वार्टरली बेसिस पे या सेमी एनुअली बेसिस पे जो भी आप अपना वो रखना चाहते हैं, लेकिन एक साल से पहले पहले आप उस सर्टिफिकेट्स को मंगवा लें ताकि आपको फ्री मिले। अच्छा, दूसरे नंबर पे ये Foreign Income के हवाले से कुछ लोग पूछ रहे थे कि भाई हम तो बाहर कमाते हैं, दस हज़ार अगर एग्जांपल उनके दरम यूएई में वो कमा रहे हैं, उधर तो ऑलरेडी वो टैक्स दे रहे हैं, तो वो Foreign Income के अंदर हम इधर लिखें। देखें Foreign Income इधर जो मैंने रिटर्न के हवाले से कल बताया था, वो सिर्फ़ और सिर्फ बताया था कि अगर पाकिस्तान में बैठ के बाहर से पैसा कमा रहे हैं, जैसे ज़्यादातर सॉफ्टवेयर बेस्ड यानी कि या फिर फ्रीलांसर्स हैं वो ये काम कर रहे हैं। अगर ये इंटरनेशनल रूल है कि एक इनकम के ऊपर जब एक मरतबा टैक्स लग जाता है तो दूसरा कंट्री उसी इनकम के ऊपर दोबारा टैक्स नहीं लेता, डबल टैक्सेशन नहीं होती। अगर आपने बाहर के मुल्क में, अगर यूएई में आप कमा रहे हैं, आपने वो पैसों के ऊपर दोबारा इधर टैक्स नहीं देना। अच्छा, और लेकिन ये है कि वो सारी की सारी इनकम आप इधर मेंशन भी नहीं कर सकते हैं रिटर्न के अंदर। आपने सिर्फ़ और सिर्फ वो वाली रकम मेंशन करनी है रिटर्न के अंदर जो पाकिस्तान के अंदर आपने Remittance के तौर पे भेजी है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा जो है मैंने एक बता, लोग क्वेश्चंस पूछ रहे थे, मैंने कहा चलें इसके हवाले से जो है मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि अब उधर आपके दस हज़ार यूएस डॉलर या दस हज़ार यूएस डॉलर या फिर दस हज़ार जो भी आपकी दरम आपकी इनकम है, आपने ज़ाहिर बात है कि उसमें से एक्सपेंसेस भी किए, एक्सपेंसेस करके आपके कुछ उधर के जो भी लिविंग एक्सपेंसेस हैं आपने वो किए और आपने जो है उसके ऊपर टैक्स भी दिया। अब वो दस हज़ार तो नहीं ना बचा आपके पास, अल्हम्दुलिल्लाह, सॉरी, दस हज़ार नहीं बचा। आपने Remittance भेजी जी पाँच हज़ार यूएसडी पाकिस्तान के अंदर, अब वो आप Foreign Remittance के अंदर पाँच हज़ार भेजेंगे। अच्छा, एक और चीज़ जो है वो लोग पूछ रहे थे कि मैं Remittance जो है वो अपने अकाउंट में किस तरीके से भेजूँ, अपनी रिटर्न्स के अंदर किस तरीके से मेंशन करूँ, मेरा तो पाकिस्तान के अंदर अकाउंट नहीं है, इसका कोई हल बता दें ताकि कल को जो है वो मुझे एक्सप्लेनेशन ना देनी पड़े कि ये मैं अपनी बीवी को देता रहा हूँ या मैं अपने भाई को देता रहा हूँ या मैं किसी और के अकाउंट में देता रहा हूँ, तो उससे जब पाकिस्तान आऊँ तो वो पैसे लेके मैंने कोई प्रॉपर्टी ख़रीदी। उसका तरीक़ाकार ये है कि मैं आपको एक मशवरा दे देता हूँ। उसके अंदर ये है कि आजकल बहुत ही ज़बरदस्त एक अकाउंट ओपन करवा किया है नॉन रेजिडेंट्स के लिए, आरडीए अकाउंट। ये स्टेट बैंक का अकाउंट है, ये किसी भी बैंक के अंदर आप अपना ये अकाउंट ओपन करवा सकते हैं और आपको इसके लिए बैंक में भी विज़िट करने की ज़रूरत नहीं है। आपने क्या करना है कि आप ऑनलाइन बैठ के उस बैंक की वेबसाइट से ये आरडीए अकाउंट ओपन कर सकते हैं।